सिंगरौली जिला मुख्यालय बैढ़न माजन मोड़ राजीव गांधी चौराहा, जहां पर यातायात पुलिस का चौबीसों घंटा पहरा होता है। यातायात पुलिस कर्मियों की आंखें खाती है धोखा या होती है वसूली। जब कोई मोटरसाइकिल सवार यातायात चौराहे से गुजरता है तो यातायात पुलिस कर्मियों की दिव्य दृष्टि बड़ी तेज हो जाती है। उस मोटरसाइकिल सवार पर नजर चली जाती है और मोटरसाइकिल सवार को रोक करके पूछा जाता है कि हेलमेट नहीं है। फिर मोटरसाइकिल सवार व्यक्ति पर हेलमेट न होने के कारण चालाकी चालानी कार्रवाई होती है या चाय पानी में मामले को रफा दफा कर दिया जाता है। लेकिन यातायात चेक पोस्ट पर पुलिस की कड़ी पहरा होने के बावजूद जब कोई वाहन अपने भार क्षमता से अधिक ओवरलोड होता है, फिर भी उस वाहन पर कार्रवाई नहीं होती है। आखिर क्यों? गुप्त सूत्रों से प्राप्त जानकारी के अनुसार यातायात चौराहे पर ओवरलोड वाहन खड़ी होती है सिर्फ दो मिनट के लिए, फिर उस गाड़ी के पास से यातायात चेक पोस्ट पर तैनात पुलिसकर्मी ड्राइवर के पास आते हैं और ड्राइवर से कानाफूसी करते हैं। ओवरलोड वाहन चालक व यातायात पुलिसकर्मी के बीच ऐसा क्या बात होती है और बात होते हैं ओवरलोड वाहन को ड्राइवर लेकर के आगे की ओर चला जाता है। ये काला खेल यातायात चेक पोस्ट पर लगातार जारी है। यातायात चेक पोस्ट माजन मोड़ से चंद कदमों की दूरी पर यातायात के थाना प्रभारी रामायण प्रसाद मिश्रा बैठते हैं, लेकिन ओवरलोड दौड़ रहे वाहनों को लगाम लगाने में सफल नहीं रहे। सिंगरौली से विपिन सिंह चंदेल, जिला ब्यूरो सिंगरौली।
जिले जिला मुख्यालय में ही सर कई बसें ऐसी हैं जिनमें इन सारे नियमों को ताक पे रख के चला जा चलाया जाता है। ऑटो, टेम्पू इन सभी में बच्चों को ज़्यादा संख्या में रखा बैठा के चलाते हैं। उसमें भी सुरक्षा का कोई इंतजाम नहीं होता है। बच्चों की जाने उसमें जाने की डर रहती है।
नहीं, मैं इस संबंध में आपको कहना चाहूँगा, मैं निरंतर कार्रवाई कर रहा हूँ, उनको जागरूक भी कर रहा हूँ। मेरे द्वारा अभी तक वर्तमान में लगभग साठ लाख रुपए की चालानी कार्रवाई भी की जा चुकी है। इसके अलावा वाहनों से टैक्स भी एक दो करोड़ रुपए का टैक्स भी शासन के खाते में जमा कराया गया है। तो निरंतर ही मैं इस दिशा में कार्य कर रहा हूँ।
सर एक मामला।